यहां के जाने माने जीवन जोती स्कूल में, CBSI के दसवी और बारहवी के टॉपर्स का आज उनके पेरेंट्स के साथ जोड़दार स्वागत किया गया. इस अफसर पर हुए कार्यक्रम में सभी टॉपर्स और उनके पेरेंट्स को फूल मालाओं से और लड़ू खिला कर स्वागत किया गया. उन्हें ट्रॉफियां भी प्रदान की गई. कार्यक्रम में कई स्टूडेंट्स के पेरेंट्स ने भी संबोधित किया. स्कूल के एमडी विरेंद्र गहलोत ने सभी सफल छात्र छात्राओं को बधाई दी और उनके उजवल भविश्य की कामना भी की. उन्होंने कहा कि बारवी के पास आउट स्कूलिंग लाइफ के बाद अब कॉलेज लाइफ में जाएंगे तो उनके सामने नया माहौल होगा. उन्हें अपने विवेक का उप्योग कर परिस्थितियों में धालना होगा. उन्होंने स्टूडेंट्स के अच्छे मार्क्स को लेकर कहा, इसमें उनकी स्वया की मेहनत भी काफी है. उन्होंने सभी स्टूडेंट्स से कहां वो मोबाइल से दूर ही रहें क्योंकि यह उनके भविश्य को खराब करेगा. आपके भाई भाई पीजे रहों तक से मभी स्कूल ने बहुत साथ दिया, क्यूंकि जो भी अचीवमेंट वो तो सब स्कूल की है, मेरा तो अबसनाम है, टीचर्स ने बहुत मेहनत करी, कभी डाउट कूछो, कभी कुछ भी बहुत साथ दिया, यहां तक की मैनेजमेंट ने बहुत साथ दिया, स्कूल तो सभी अच्छे होतें पर मैनेजमेंट इस स्कूल की बेश्थी, हमारे असोक सर हो गया, इरुद्र सर हो गया, वो नोंने दिन रात मैनत करिये हुए उमरसा। हो सब्सक्रा किए हैं आपोट एक क्रीट्स करने बाद से अब बड़ाया है एमडी सर का बहुत योगदान है शुरू से एमडी सर ने इसको साथ बहुत कॉपरेट किया है और बच्चे की मेहनत सबसे ज़्यादा है यह पता रहे हैं कि इनका भाई भी डॉक्टर है हाँ जी सर इसका बड़ावाई संधी पीजाई रौतक से एंबी बीएस फाइनल येर में बहुत बहुत अच्छा सर बहुत मेहनत करते हैं फोन वगेरा टीवी कुछ ने देखना इनको सिर्फ पढ़ाई से ही मतलब है पढ़ना ही है इनको बस नहीं सरे नहीं ऐसे बच्चे सब को मिलें बहुत अच्छे बहुत समझदार हम बहुत भा गोँना सर्फ बहुत मैंनत के पीछे पहले तो बच्चों की में तो ही है दौन बच्चों की उसके बाद जीवन जो चुछ कई कर उसके टीचिंग स्टार्व का बहुत जवडस योगदान है हमें बहुत अच्छे टीचर्छ मिले और मैंजिंग नाइक्टर स्री भिरंधर जी ने हमें अच्छे सब्सक्राइब करने का पर्यास किया और हमारा बहुत साथ दिया उन्हीं की पदर्थ है हमारे बच्चों की पर्पॉर्मेंस मेरे बच्चे रोजाना लगवार रात को साड़े बारा एक वहीं तक तो कंट्विनस पढ़ते थे पर यह मैं जरू कहता था रोज सामको दो घंटे खेलने जरू जाना है खेलने जाते थे दो घंटे कुछ भी करो फौन चलाओ खेलो कुछ भी करो मस्ती करो उसके बाद तक शाब करें तक वह देखाने के लिए बैठे रहो नहीं पढ़ना यह तो पढ़ना यह तो खेलना यह कोई पंदिश नहीं थी मेरे तरफ से और नहीं मैंने किसी बच्चे को आज तक दमकाया बस मेरी बच्चे प्यार से कहते थे उसी को मान जाते थे जीवन जोती के सबसे पहले तो मैं अपनी Mbbs को पूरे अपनी हटकोर से पढ़ूंगा क्यूंकि मेरे को यह लगता है कि इसकी मेहनत में इसके बड़े भाई संदीप एलोग का भी बहुत बड़ा रॉल है वह जब भी छुट्टी आता था हमें इसको मोटिवेट करता था समझाता था था चैमिश्टी और बहुत अच्छी तरह से उसी परफेक्ट है वो समझाता था उसी बदर था में लग रहा ह जब एक साथ रहेंगे तो जगड़ा भी होगा पट इस भाई नोट लाइट की जगड़ा हो रहा है प्यार भी बहुत अच्छी प्राइट की प्राइट कम कर रहा है यह सर यह वो गैडेंस करते थे मेरे को भाई की यह कर यह कर मतला कभी ऐसे कोई मुझे दीमोटिवेट न जाएंगे अपने स्टुटेंट्स के लिए यह कहना चाहूंगा कि आप अपने टीचर्स को फोलो करें मैं तो एक बात जानता हूं कि अगर आपको लाइफ में बेटर करना तो जो हमारे प्रिंसीपल सरे देवंदा सर इनके लाइफ मोटिवेटिटिंग जो सेशन से यह बह अब बहुत जादा सपोर्टिंग रहे क्योंकि मैंनिजमेंट वह तो मैंनिजमेंट से रिलेटेड़ है फिर भी उन्होंने बहुत सपोर्ट करा आलवेज मोटिवेश्टिंग सेशन लिए और टीचर्स जो बहतर से बहतर हो सकते तो उन्होंने वह अवेलेबल करवाई मेरे 488 मार्स से बड़े उकर क्या बनादा से बड़े उकर अभी तो मैंने नॉन मेडिकल लिया और मैं इंजीनियरिंग की पढ़ाही कर रही है अब जैक करना में रहा हुआ है मैं जिन में मतलब 10 आवर्स तो था कि 10 आवर्स तो पढ़ना ही पढ़ना है अचा घर में मम्मी पापा किचन वागर अभी में जब मम्मी कुछ काम दे देती थी पर ठीक है वो भी माइंड फ्रेश कर देता था पर जीविंड़ के स्कूल में पढ़ी हूं और जितने भी टी कि अगर पूरा अच्छे से डिसिप्लेन मेंटेंड करें और हाड़ वर्क के साथ काम करें तो कुछ बहासिल किया जा सकते हैं कि मैं बहुत खुशी है मुझे और सम्मान में सहयोग सभी का रहा था टीचर्स का भी अभीभावक का भी और नर्सरी से मैनेजमेंट का भी सभी का ही सहयोग था हां जी आप बच्बन की यादे भी या फोटो भी है हां क्या है वो फोटो में एमडी सरी से शिल्ड दे रहे हैं और इसके टीचर्स खड़े हुए हैं और उसमें मैं भी हो भवे हां से जाकर गंटे का ब्रेक लेती है उसके बाद अपना पढ़ने बैट जाती है घर की किचन में भी इवनिंग शिफ्ट चल रही थी स्कूल में तो मैंने इसे आट अगूंदना वगेरा सिखाया कि मैं लेट आ जाती हूं तो तू बेटा इतना काम कर दिया कर मेरी हैल मैं यह कहना चाहूंगी कि सभी पेरेंट्स ना बच्चों की बात को प्रायोर्टी दे मतलब वो अपनी इच्छाएं बच्चों पर थोपे ना आप खुद भी जॉब करती हैं हां मैं खुद भी जॉब करती हूं क्या जॉब है मैं गौर्मेंट टीचर हूं किठवाडी स्कूल में तो भव्या जब एक गंडे का ब्रेक ने इसे पढ़ाया कैसे पढ़ाया क्लास में किस बच्चे की क्या हरकत थी हो सब कुछ मुझे एक खाने के लिए देती रहती और ये बताती रहती थी किने बच्चों ने सब्सक्राइब करना चाहूंगा लगबग सीरीज को काफी छोटा करके 40 बच्चों की लिस्ट थी जो आज सम्मानित किये सबसे पहले उन मातर पिता का जिन्होंने अटूट विश्वास अटूट रास हुई अगर हमें कभी एक पल भी ऐसा लगता था बच्चे एक मिनिट के लिए क्लास में भी अगर लेट हो गया तो पिरेंट्स का और टीचर्स का इतना अच्छा कॉडिनेशन था कि बच्चे को कहीं कोई इस तरह का कोई गैप उसके दिमाग में पैदा भी नहीं हो रहा थ और होने की संभावनाएं भी नहीं रही थी और यह सफल दगाश्रे इन बच्चों की अटूट विश्वास का प्रतीक है अब नेक्स सेशन के लिए भी हम बुरी तरह से तैयार है और हमें मैंने जैसे कि आपको शायद मार्च की एक्जाम से पहले आपको विश्वस्त किया और आशा करते हैं कि इस बार जो नए अनुफब हमारे साथ जुड़ते जा रहे हैं नया अंदाज जुड़ता जा रहा है अच्छी इसी स्रैनी के मंदीब की स्रैनी के और बच्चे आपको देने वाले हैं मंदीब की सीरीज में एक बच्ची तुल्ची उम्र कम होने के कारण वो पार्ट्समेट नहीं कर पाई और उसकी बेहन भी अन्य था जो हमारे यूजवल एक्जाम होते थे उनमें मंदीब की कंदे से कंधा मिलाकर और कदम के साथ कदम पर परिनाम उसके रहें आशा है नेक प्रिशंट्री सीवेसी का जिसमें मंदी गयालोत में जो की अपने बेच का टैंथ का डेस्ट्रिक टॉप रहा था इसने उसमें 494 मार्क्स लिए और त्वेर्ट में फिर इसने मेडिकल स्थीच ली और मेडिक्ल साइस दो मंदीब गया ने 6.4% माक्स लेकर के मेडिकल में टौप किया एप इसके साथ भायवेस हर्मलेड किये इस बीटिया ने 488 माक्स सीबेसी में प्राप्त किये और यह जीवंजोती गृूप अब स्कूल की सेकिंड टौपर है और जीवंजोती स्कूल पलवल की यह सीबेसी टौपर है तो दोनों ही बच्चे बड़े होनार इनके पेरेंट्स ही बहुत अच्छे हैं जो पेरेंट्स को अपने टीचर का साथ दिया और बच्छों का अथक परिस्टरम यह रहा कि नहोंने अपनी जो पोजिशन थी मंदीप ने खास होसों को मैंटेन करकर रखा है मंदीप ने क्या स्कॉल गया था टेंथ मंदीप ने लिए थे 494 मार्क्स है और अब इसके हैं 96.4 482 मार्क्स आउट ऑफ 500 बिट्या के 488 बाइब सर्मा टेंथ और सो और कितने बच्चे हैं जोनों को जी संदी है देखिए अगर जी में जोती ग्रूप सकूर्स के हम बात करते एक जो बिट्चे जो आज की दिनों अच्छा जो बच्चा है वो और पेरेंट्स उनका रोजान सीवेज सी तरब जादा है बहुत अच्छे जो बच्चे होते हैं सीवेज सी में हमने कंटिन्यू टॉप किया अभी मंच्चे आपने एक बात कहीं दिल्ली आगरा के बीच में तीन साल नहीं ऐसा पोचिन सेंटर कहेंगी तो इस स्कूल से बच्चे जो कर रहे हैं तो पोचिन से इंटराब का को यह आ पड़ाया बागेव उसी फैकल्टी के साथ पड़ रही है जितने सारे टॉपर्स बच्चे थे हमारे सब कर रखी है और बच्चे हमारे वहीं जाते हैं सारे फैसल जो आप प्रवाइद हमकुन कराते हैं जो गरड़ों क्लाशिज है वो अपर जीवन जोतिक आंगा या अलग हुई है बटानी एक्चिम ने क्या है कि यह जीवन जोति गुरूप सपूर्स का एक पार्ट है अलाग और तो एक तो सबकुछ एए कि है आपने मोगाल के पेरेंस पर अलग बढ़ेगा उसका पेरेंस सबसे कोचिंग पलवन अगर है तो गरड़ों क्लाशिज है जो दोदलाग रुपे के साल के लिए वो चीज बाहन नहीं है और सारी अक्मेटेशन सब्सक्राइब फैकल्टी बहुत अच्छी है पर उसी राम जी केरपार रही तो साइध दो त्री साल बात प्लान बंद हो जाए अच्छे सब्सक्राइब जो मैनत कर रहे हैं यह नहीं हम ही करते हैं तो कोसिज करते हैं पलवल के बानना जाए की की सब्सक्राइब फैरे लोग जोड़ देंब अब भी सब्सक्राइब कर पर आइइ उसके मिस्टेश्ट जाएगा है मेरा सब मिस्कुन को और जरूरा होता है पढ़ाई कि दबाब बच्चा कभी सुसाइड नहीं करते हैं मेरे मान ना है बिल्कुल मैं यह बिल्कुल सही कहता हूँ बहुत चीपेस्ट जो यह आज गल चल रहे हैं तीन तीन-चार-चार-चार-चार-चार के पैकेज आउनलाइन क्लासेश के इन से बच्चों को बहुत बड़ा साथ विष रोंगे रात को दसो रोंगी तो दस से बारा बच्चा दससे बच्चा पढ़ता वो तैम बच्चे पढ़ने का नहीं होता है अगर मोईल फिर जल्वाय यूज जाता है तो पेर्जस अपनी नजरों के सामने मोईल को मेरा मान मोईल में खिलाब नहीं हो तो पेर्स अपने सामने बैटा आप पढ़िये में बैठा हूँ यह निए इंडेपेंटर ना दे आपने बच्छों के लिए वह समय अलग था उस समय फिजिकल क्लास नहीं ती सरफ जो वरक आउट था ऑनलाइन क्लास बच्छा करता था ऑनलाइन हमारे टीचर पढ़ा रहा है बच्छा उसको पढ़ रहा है बट online भी चले और बिशिय क्लास भी चले बच्छा स्कूल में बच्छा किसी वी इंस्ट्रूट में जाए अगर किसी बीडाने काम करे सबस्छे को अ आगे बिस तरीकी से जो रजलता है इस तरीकी से बच्चे में और किया चाहिए चाहिए है डेकंगा एक्षिनल किया है कि किसी बच्चे की सफलता के पीछे तीन बिंदू होते हैं उसमें उसका टीचर होता है और उसके माबब होते पेरेंस होते हैं और चौता हो ता उसके वरकाट करना है तो 70% बच्चे का हाट वर्क होता है मेरा मान नहीं 70% बच्चे का हाट वर्क है और 30% 10th सबी कह भी होता है जीवन जोतिफ स्कूल में एक कि आप में कभी चौक होता तो कभी टेंडा होता है तो आज भी रखते हैं आज भी यह तंडा है रखा नहीं है पिल्कुल ने रखता है सरकार के आदिस नहीं है बर रखना पड़ता है तो माँते हैं कि अनुचाशा बदाया रखने के लिए इसकी जरूर पढ़ते रहा है बुटारी आप भी पड़े मैं पढ़ाँ पता आपको साइड में जो आप देख रहे हैं यूटूब चैनल फिसुक पेज इस्टागराम और एक्सेंडल इसको आप लाइक करें फोलो करें कमेंट बॉक्स में जाके एक पिट्टिक रिए दें उसे लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करतें इस वीडियो को आप जितना शेयर करेंगे हम आपके अभारी रहेंगे धन्यवाद जैन जैपरत